Hello, welcome to Kirti's kitchen Kemistry. आज हम बनाएँगे Tres Leches Cake, जिसे हम Milk Cake भी बोलते हैं, और इसमें तीन तरह के milk यूज़ करते हैं हम। ये बहुत ही टेस्टी recipe है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर नए हैं मेरे चैनल पे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe Tres Leches Cake और Milk Cake. सबसे पहले हमें चाहिए डेढ़ कप मैदा। मैं यहाँ पे quarter sheet cake बना रही हूँ, थर्टीन बाई नाइन इंचेस का रेक्टेंगुलर साइज़ का। तो इसमें डेढ़ चम्मच बेकिंग पाउडर मिलाएँगे और एक चुटकी भर बेकिंग सोडा मिलाएँगे और इसको अच्छे से छान लेंगे हम छन्नी से। जितने अच्छे से आप छन्नी से छानेंगे, एक बार दो बार भी कर सकते हैं आप, उतना अच्छा रिजल्ट आएगा आपका। तो इसे अच्छे से छन्नी से चला देते हैं। इसके बाद इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा मतलब एक चुटकी भर नमक आप मिला दीजिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इसको साइड कर देते हैं। अभी पार्चमेंट पेपर मैंने ले लिया है और baking tin thirteen by nine inches का लिया है, इसमें लगा देते। अभी हमें बैटर रेडी करना है cake के लिए। तो इसके लिए मैंने एक कप और एक चौथाई कप चीनी ले रही हूँ और इसमें मिलाएँगे एक चौथाई कप तेल। तेल आप बिना स्मेल वाला तेल लीजिए, मैंने यहाँ पे वेजिटेबल ऑयल लिया है। इसमें एक चौथाई कप दूध भी डालिए, दूध रूम टेम्परेचर का होना चाहिए। इसके बाद इसमें जाएगा तीन अंडे। अंडे में रूम टेम्परेचर का ही ले रही हूँ यहाँ पे, डेढ़ कप मैदे में तीन अंडा। तो अभी इसमें डालेंगे थोड़ा सा हम वनीला एसेंस एक चम्मच के करीब। अभी इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब वाइट विनेगर और इसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे हैंड ब्लेंडर से। अगर आपके पास हैंड ब्लेंडर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप मिक्सी में भी इसे बना सकते हैं। तो इसे अच्छे से हम ब्लेंड करेंगे, एक स्मूथ बैटर होना चाहिए। इसके बाद इसमें हम मिलाएँगे जो ड्राई इंग्रेडिएंट हम छान के रखे थे वो डाल के इसको फिर से हम मिलाएँगे और इसको एक अच्छे से हम मिलाएँगे जैसे कि एक स्मूथ सा टेक्सचर आ जाए। आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी। अगर आपको कंसिस्टेंसी थोड़ा पतला लगे तो थोड़ा सा और मैदा आप डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा गाढ़ा लगे तो थोड़ा सा दूध भी मिला सकते हैं। अभी इसको हम ट्रांसफ़र कर देते हैं, जो cake टिन हमने रेडी करके रखा था उसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसके बाद इसको टैप कर देंगे थोड़ा सा दो तीन बार ताकि जो एयर बबल्स होंगे वो निकल जाए। और इसको हम प्री हीटेड oven में 350 डिग्री फ़ारेनहाइट या 180 डिग्री सेल्सियस में 35 मिनट तक इसको बेक करने के लिए छोड़ देंगे। और 35 मिनट के बाद आप इसे चेक करेंगे टूथपिक लगा के अंदर घुसा के। अगर टूथपिक आपका क्लियर आ जाए, मतलब इसमें कुछ भी ना लगे, तो cake हमारा परफेक्ट रेडी हो गया है। तो देख सकते हैं cake रेडी है अभी और इसको हम ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। और अभी हम बनाएँगे एक मिक्सचर जो cake में सोक होने के लिए हम डालेंगे। तो एक कप condensed milk, एक चौथाई कप व्हिप्ड क्रीम और एक कप evaporated milk मैंने लिया है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं और मिक्स करके इसको साइड पे रखेंगे अभी। तो एक अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो condensed milk थोड़ा थिक होता है ना तो वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो अभी हमारा जो लिक्विड है, तीन milk वाला एक लिक्विड वो रेडी है। अगर आपको मेरे recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अभी हम cake को निकाल देते हैं। cake निकालते वक्त बहुत ध्यान से इसे निकालना है क्योंकि बड़े साइज़ का cake जो होते हैं ना तो निकाल दे, निकालते वक्त टूटने का चांस भी होता है। तो धीरे से आप निकालिए इसे और निकालने के बाद एक cake बोर्ड मैंने लिया है, उसके ऊपर रखेंगे और जो पार्चमेंट पेपर है उसको हम हल्के हाथों से साइड से निकाल देंगे। तो ऊपर का हिस्सा भी हम जो हार्ड हार्ड वाला हिस्सा है उसको थोड़ा निकाल देते हैं इसी तरह नाइफ से। अभी देख सकते हैं टेक्सचर देखिए कितना स्पॉन्जी है। हमारा cake बहुत ही अच्छे से बना है ये cake. अभी ये cake पूरी तरह से ठंडा हो चुका है और ये नीचे का पार्ट भी आप देख सकते हैं। पार्चमेंट पेपर हम निकाल रहे हैं, लेकिन नीचे का हिस्सा नहीं निकालेंगे अभी। और इसको उल्टा कर देते हैं अभी और इसके ऊपर जो तीन milk का मिक्सचर हमने रेडी करके रखा है उसको डालेंगे। अच्छे से डालना है ताकि पूरी तरह से ये cake सोक हो जाए। धीरे धीरे करके आपको डालना है। अगर आपके पास कोई कंटेनर है इसी तरह का रेक्टेंगुलर साइज़ का थर्टीन बाई नाइन इंचेस का, उसके अंदर भी आप इसे रख के milk में सोक कर सकते हैं। और सोक करने के बाद कम से कम तीन से चार घंटे तक इसे आप फ्रीज़ में रखिए। उसके बाद ही इसके ऊपर हम आइसिंग करेंगे। अभी साइड से थोड़ा मैं साफ़ कर रही हूँ क्योंकि cake का जो कम क्रम्बल है वो गिर गया है, तो उसे अच्छे से साफ़ कर रही हूँ और इसके बाद इसको हम फ्रीज़ में रख लेंगे। अभी whipping cream हम एक कप लिया है। इसमें आप अपने स्वाद के हिसाब से चीनी मिलाइए। एक कप में मैंने एक टीस्पून वनीला एसेंस और आधा कप चीनी डाला है। आप चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसे हम अभी ब्लेंड करेंगे। हमारे फ्रस्टिंग के लिए हमें रेडी करना है आइसिंग। सबसे पहले हमें धीरे धीरे करके इसे ब्लेंड करना है। इसके बाद इसी तरह का कंसिस्टेंसी आने के बाद हम इसे हाई स्पीड पे ब्लेंड करेंगे। देखिए स्मूथ पीक आ गया है तो अभी ये हमारा फ्रस्टिंग रेडी है। इसको cake के ऊपर लगा देंगे। आप अपने मनपसंद के हिसाब से जो भी डिज़ाइन बनाना चाहते हैं बना सकते हैं, लेकिन cake पूरी तरह से तीन चार घंटे के लिए फ्रीज़ में रखने के बाद ही फ्रस्टिंग कीजिए। तो अभी मैं लगा रही हूँ और एक simple सा डिज़ाइन में बनाऊँगी। तो साइड से भी लगा देते हैं हम।
ये cake की recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये cake कैसी लगी। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे डिज़ाइन बना रही हूँ। आपके पास अगर स्ट्रॉबेरी है या कोई भी रेड कलर का फ्रूट है तो इसमें आप डाल सकते हैं, बहुत ही सुंदर दिखता है वाइट और रेड का कॉम्बिनेशन। मेरे पास थोड़े से चेरी थे, मैंने लगा दिया है। अभी लगभग ये रेडी है हमारा cake और इसमें आपका जो भी कोई मैसेज हो आप डाल सकते हैं, लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे हैप्पी बर्थडे लिख दिया है। तो इसी तरह से आप इसे ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये recipe कैसी लगी। अगर पसंद आए तो शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक कीजिएगा और नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।